भारत माता की, भारत माता की, मैं ब्रदक्षेत्र के सभी देवी देवताओं को स्रद्धा पुर्वक प्रणाम करता हूँ. मैं आज आपके पास विशेष रुप से आया हूँ, मैं पहले भी आता हूँ, आता रहा हूँ, जहाँ जहाँ पहुंच सकता हूँ, पहुंचता हूँ, लेकिन पहले जब मैं आता था, तो कुछ देने के लिए आता था, कुछ लेकर के आता था, कोई योजना लेकर के आता था, किसी के उद्गाटन के लिए आता था, लेकिन आज मैं आप से देने के लिए नहीं, मांगने के लिए आया, मैं आप से विक्सीद भारत के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया, आप मुझे बताईए, अगर भारत विक्सीद होता है, तो आपका भला होगा के नहीं होगा, भारत विक्सीद होता है, तो आपके परिवार का भला होगा के नहीं होगा, भारत विक्सित होगा तो आपके बच्चों का भणा होगा नहीं होगा और इसलिए भी देश एक जुड़ होकर कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों भारत की बढ़ती हुई शक्ती कुछ ताकतों को पसंद नहीं आती है अब जैसे यहाँ डिफेंस कोरिडोर बन रहा है ये देश की सेना के लिए आत्मन निर्फर बनने के लिए दुनिया में निर्यात के लिए गातक अस्त्र और सस्त्र बनेंगे लेकिन दुनिया भर में जो हत्यारों के दलाल है जो पुरानी सरकारों में गूस दे करके अपना काम करा लेने के एक्सपर्ट हो गए थे और पुरानी सरकारों में बैटे हुए लोगों को भी ये मलाइक खाने को मिलती थी उनको भी मज़ा आता था ऐसे सारे लोग अमोदी जब सस्त्रों को यहां बनाने की बात करता है देश को आत्मनिर्भर बनाने की बात करता है तो बौखला गये है बहुत नाराज है वो नहीं चाते कि भारत की सेना आत्मनिर्भर बने इसलिए वो मोदी के बिरोद एक जुट हो गए है इन ताकतों को रोकने के लिए देश के उजवल भविष्चा के लिए देश की सुरक्षा के लिए फिर एक बार फिर एक बार बीजेपी एंडिये सरकार लाना बहुत आवशक है भाई और बहनों मोदी की गारंटी सबका साथ सबका विकास की है लेकिन सबका कॉंग्रेस के इंडी गड़बंदन के लिए देश से भी पहले उनका वोट बैंक और उनके लिए उनका वोट बैंक खास है हमारा दस साल का ट्रेक रिकॉर्ड हो या फिर भाजपा का संकल्प पत्रा हम जोड दे रहे हैं सेचुरेशन पर कल्यान कारी योजनाओं का लाब सबको मिले पूरा लाब मिले बिना बिचोलियों को मिले बिना रिश्वत को मिले और जो हकदार है उस हकदार को अवश्य मिले ये भाजपा का सेचुरेशन मोडल है क्योंकि जहां सेचुरेशन होता है वहां सभी हकदार को उसका हक मिलता है हमारा सेकुलरिजम भी वही है कि बिना भेदभाव के लिए जो भी योजना जिसके लिए बने बिना धर्म जाती भेदभाव सबको मिलना चाहिए सच्चा सामाजिक न्याई भी यही है जब आप बिना भेदभाव बिना अपने पराए बिना रिश्वत खोरी सबका हक पुरा करते है तो इससे बड़ा सामाजिक न्याई क्या हो सकता है और आपने देखा होगा फ्री राशन हो मुप्त इलाज हो पक्का घर हो टॉयलेट बनाना हो नल से जल देना हो ये सारे लाब हर लाभार्थी को मिले बिना बेदभाव को मिले ये मोदी की गारंटी है अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे है सब लोग अगर हाथ उपर कर बताओगे तो मैं बताओगा करोगे है फक्का करोगे देखिए मैं दिन रात मेहनत तो करता हूँ और यहां उत्तर प्रदेश में मेरी हर योजना को नीचे ले जाने में योगी जी भी रात दिन मेहनत करते हैं उनकी पूरी सरकार मेहनत करती हैं फिर भी जब आप गाउं में जाएंगे इलाके में जाएंगे सोसाइटी में जाएंगे हो सकता है दो चार दो चार लोग ऐसे मिल जाएंगे जिनको अब तक ये योजना नहीं पहुँची है तो मेरा एक काम करेंगे जिनकी योजना नहीं पहुँची है उनकी सुची बनाना और उनको कहना कि मोदी जिने आगरा में आये थे गारंटी दी है कि जिनका बाकी रह गया है तीसरे टम में उसका भी पुरा हो जाएगा ये बता देंगे और आप देखिए मेरे लिए तो आप सभी मोदी ही है और इसलिए मेरी गारंटी आपके माध्यम से जुरूर पहुचेगी साथियों जम एक के बाद एक गरीब के ससक्ति करन के हम काम कर रहे है गरीब को गरीबी को परास्त कर लेक लिए मजबूत कर रहे है एक ऐसा मोडल है जिस मोडल की आज दुनिया के लोग तर्चा कर रहे है क्योंकि हमने जो रास्ता अपनाया है हमने जो मोडल अपनाया है उससे आज देश में पचीस करोर देशवासी जो गरीबी की जिन्दगी जीते थे वो गरीबी से बहार निकले है साथियों मोडी हमारे देश में हमने तुष्टी करण की राजनीती बहुत देखी है तुष्टी करण की राजनीती ने के देश को तुकडे तुकडों में बांट के रख दिया है तुष्टी करण की राजनीती ने सच्चे वर इमान दारों के हक को डुबोया है और इसलिए अब मोडी तुष्टी करण को समाप्त करके संतुष्टी करण की और आगे बढ़ रहा है हमारा रास्ता तुष्टी करण का नहीं है हमारा रास्ता संतुष्टी करण का है सबका साथ सबका विकास ये मंत्र भी उसी तुष्टी करण का महा मार्ग है लेकिन सपा कॉंग्रेस का इंडी गड़ बंदन गोर तुष्टी करण में जुटा है 24 के चुनाओं में कॉंग्रेस ने जो मैनिफेस्टो जारी किया है उस पर शत्प्रतिशत और ये मैंने पहले ही दिन कहा था आज नहीं कह रहा हूँ कॉंग्रेस के इसमार के मैनिफेस्टो पर सत्प्रतिशत मुस्लिम लिग का थप्पा लगा हुआ है मुस्लिम लिग की छाप है कॉंग्रेस का पूरा मैनिफेस्टो सरफ वोट बैंक को मजबूत करने के लिए समर्पित है हमारा मैनिफेस्टो देश को मजबूत करने के लिए समर्पित है साथियों आजादी के बात से ही ये स्पस्ट हो गया है कि भारत में धर्म के आधार पर कभी भी आरक्चन नहीं दिया जाएगा ये संविदान सभा में चर्चा करने के बात तै हुआ है संविदान सभा में जो चर्चा हुई थी जिसको बाबा साब आमबेड करने लिखा था यही संविदान की मुल भावना है यही सामाजिक न्याय है कि भारत में धर्म के आधार पर भारत का संविदान आरक्षण की सहमती नहीं देता है लेकिन कॉंग्रेट एक ऐसी पार्टी है जो आए दिन बाबा साहब का अपमान करती है संविदान का अपमान करती है और सामाजिक न्याय की तो दज्जियां उड़ा देती है लीरे लीरे उड़ा देती है इसी कॉंग्रेट ने कभी करनाटका में कभी आंदर प्रदेश में कभी अपने गोष्णा पत्र में बार बार धर्म के आधार पर आरक्षण की वकालत की देश का संभिदान देश की अधालतें कॉंग्रेट को ऐसा करने से बार बार मना कर चुकी है उनकी हर बात को देश के न्याय पालिका ने ठुकरा दिया है और इसलिए अब कॉंग्रेट ने पिछले दरवाजे से खेल खेलना शुरू किया है SC, ST, OBC के आँख में धूल जोग करके पाप करने के रास्ते बनाने का काम किया है अब कॉंग्रेट ने ठान लिया है कि वो धर्म के आधार पर रिजर्वेशन लाग कर रहेगी और इसके लिए कॉंग्रेट ने तरीका निकाला है जो OBC का कोटा है 27% का जो OBC का कोटा है क्योंकि मैं भी उस समाज चाहता हूँ इसलिए मुझे उसकी पूरी बराबर जानकारी है यह जो 27% आरक्षन का कोटा है अब उन्होंने तै किया है कि उस में से कुछ चोरी कर लिया जाए 27% में से चोरी कर लिया जाए चुप चांप चिल लिया जाए और धर्म के आधार पर आरक्षन दे दिया जाए क्या आपको यह मंजूर है यह आप सहन कर सकते हैं यह आप स्विकार कर सकते हैं देखिये करनाटका ने क्या किया करना टका ने वहाँ की इस कॉंग्रेस की सरकार ने रातो रात करना टका में जितनी भी मुस्लिम जातिया है छोटी मोटी धनी पड़ीली की सब सभी जातियों को रातो रात एक कागज पे थपा मार कर उनको ओबीसी बना दिया रातो रात और उनको कह दिया कि जो 27 परसंट है ना अब आप उसके मालिक हो जाओ लूट लो ओबीसी के हक पर डाका डाला है ये डाका है कि नहीं है ये डाका है कि नहीं है जरा पुरी ताकत से बताईए भई ये डाका है कि नहीं है जड़ा इज़र से माता है बहने बताईए डाका है कि नहीं है कॉंग्रेस का इवरादा यूपी में भी यही खेल खेलने का है यही कारणामा दोराना है देश में जहां जहां मोका मिले यह पिछले दिर्वाजे से चोरी छिपी से OBC का हक लूट लेना SC का हक लूट लेना ST का लूट लेना और उनको दे देना और इसमें उसे समाजवादी पार्टी का फुरा साथ मिल रहा है आप याद कीजिए 2012 मैं उत्तर प्रदेश विदान सभा चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रेस की केंदर सरकार ने तब भी ऐसी ही कोशिश की थी इन्होंने OBC के आरक्षन का एक हिस्सा धर्म के आधार पर माइनोरिटी को देने का फैसला किया था लेकिन तब ये अपने इरादों में सफल नहीं हुए यूपी के लोगों को और विशेश कर OBC समुदाई को कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल ये मेरे OBC भाईयों बेहनों को समझना पड़ेगा दलीतों को वंचीतों को पीछणों को ये सपा कॉंग्रेस का खेल समझना पड़ेगा यहाँ यूपी में हमारे कुर्मे, मौर्या, कुश्वाहा, यादव, जाट, गुजर, राजबर, तेली, पाल ऐसी अनेक OBC जातियों है, उनका हक है, बारत के सम्विधान के अनुसार हक है, तो इन से स्थिनकर समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस अपने चहेते वोट बैंक को देना चाहते हैं, समाजवादी पार्टी अपने वोट बैंक की खातिर यादवों पिछडों से ही सबसे बड़ा विश्वास गात कर रही है, तुष्टी करण में डूबी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस दोनों की एक ही प्रकार की सोच है, और यहां उत्तर प्रदेश में जो दो लड़कों में दोस्ती है ना, इसका भी आधार ये तुष्टी करण की राजनिती ही है, दोनों मिलकर भाशन में तो ओबी सी ओबी सी करते हैं, और पिछले दरवाजे से ओबी सी का हग छिनकर अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए देना चाहते हैं, आप मुझे बताईए, क्या आप, जरा मैं आप सबसे सुनना चाहता हूँ, क्या आप कॉंग्रेस सपा को ये पाप करने देंगे, ये बेइमानी करने देंगे, ये आपके अधिकार को लूटने देंगे, बाई और बैनों, योगी जी के मुख्य मंत्री बनने से पहले, यहाँ इंडी गडबंदन वालों का नारा क्या होता था, आप भूल गए होंगे, क्योंकि योगी जी के राज में ऐसा होता नहीं है, इसलिए आप भूल गए हो, मैं जरह याद कराना चाहता हूँ, उस समय नारा क्या था, जो जमिन सरकारी है, जो जमिन सरकारी है, वो जमिन हमारी है, ठाक नहीं था ऐसा नारा, ऐसा नारा लगता था कर नहीं लगता था, और लखनवु में जो बैटी दिन सरकार बोट बैंक वाली सरकार उनका अशिरवाद रहता था ये योगी जी की सरकार आई तो ऐसे लोगों को सही जग पर पहुँचाया लेकिन साथियों अब कॉंगरेस और इंडी गड़बंदन वालों का नया प्लान सामने आया है और ये नया प्लान क्या है ये याद रखेंगे आप लोग गर गर पहुँचाएंगे नया प्लान जड़ा इधर से आवाज आएं पहुँचाएंगे पीस्टे से आवाज आए पहुँचाएंगे जो दूर दूर है वो भी जरा बताए पहुँचाएंगे इनका जो नया प्लान है याद रखना कॉंग्रेस की लूट कॉंग्रेस की लूट जिन्दकी के साथ भी जिन्दकी के बाद भी अब बोलेंगे आप लोग कॉंग्रेस की लूट जिन्दकी के जिन्दकी के और कॉंग्रेस की लूट जिन्दकी के बाद भी जिन्दकी के कॉंग्रेस के लोग कहते हैं बार बार कह रहे हैं और बड़े खुश मिजाज हो करके कह रहे हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा तीर मार लिया वो कहते हैं अब आपकी सबकी संपत्ति की जाच होगी X-ray Congress के साजादे की X-ray मशीन अब बेहनों बेटियों की अलमारियों में पहुचेगी साजादे की X-ray मशीन लोकर में पहुचेगी अरे किसी करीब माने कुछ अपनी बेटी के लिए बचा करके रख करके जवार बाजरे के डिबे में रखा है ना तो उनकी X-ray महां भी पहुचेगी इन्होंने मंगल सुत्र दबा के रखा है तो वहां भी इनकी X-ray पहुचेगी और थोड़ा बहुत जहर गहना जो रखा होगा ये सपा कॉंग्रेस की सरकार आई तो उस पर डाकार डालेगी कब जा करेगी ये उन्होंने गोसरा की है ये मैं नहीं कह रहा हूँ उनके बड़े बड़े दिग्यच कह रहे हैं खुद साजादे कह रहे हैं क्या आप हमारी माता बेने जरा मुझे बताईए आपके पास जो स्त्रीधन है आपके पास जो मंगल सुत्र है क्या ये आप किसी को लेने देंगे किसी सरकार को लेने देंगे देश की कोई माता बेहना लेने देगी अरे सर कटवा देगी लेकिन वो कभी नहीं देगी ये इनको मालूम नहीं है साथियों आप से आपकी संपत्ती छीनने की कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन की योजना सिर्फ इतने पर नहीं रुकती है अब कॉंग्रेस सपावाले इंडी गड़बंदन का कहना है कि वो आपकी विरासत पर भी लूट करेंगे आपकी विरासत का मतलब है दादा दादी ने जो मेहनत करके बचा के बेटे को दिया है आपके पिता ने मेहनत करके कुछ बचा करके आपके लिए रखा है जिस दिन वो नहीं रहेंगे तो फिर ये इंडी गड़बंदन कॉंग्रेस गड़बंदन ने गोश्रा किये कि वो आपके परिवार के लोगों को मिलने से पहले 55% आदे से जादा सरकार उस पर कबजा कर लेगी बाकी बचा वो आपके नसीब में आएगा बताईए आपके माता पिता की मेहनत को आप लूटने देंगे क्या यानि आज जो संपती आप आने वाली पीडियों के लिए जोड रहे हैं आपके बाद उस पर भी ये लोग आदे से जादा टैक्स लगा करके लूटना चाहते हैं अब मैं समझाता हूँ मान लिजिए आपने अपने बच्चों के लिए चार कमरे का घर बनाया है तो आपके बाद सिर्फ दो कमरे आपके संतान को मिलेंगे दो कमरे कॉंग्रेस सपा की जो सरकार बनेगी वो सरफकार उसको हडप कर लेगी मान लिजिए आपके पाद दस बिगा खेत है तो पांच बिगा ही आपके बच्चों को मिलेगा बाकी कॉंग्रेस सपा की जो सरकार है वो हड़प कर लेगी आप अपनी संपत्ती क्या कॉंग्रेस सपा के ब्रश्ट पंजे के हाथ में जाने देंगे जरा पूरी ताकते बनाईए मुद्दा बड़ा गंबीर बनता जा रहा है जाने देंगे आपको गुशा आ रहा है और नहीं आ रहा है साथियों SC, ST, OBC के हग पर दाका डालने और बेहनों के मंगल सुत्र पर नजर डालने से पहले जरा इंडी गड़ बनने वालों ये दिवार पर लखा हुआ पड़लो और कान खोल कर सुनलो जब तक मोदी जिन्दा है ऐसा कोई भी पाप करने से पहले आपको मोदी से निपटना पड़ेगा हमारा संकल्प है जो प्रस्टाचारी है उनकी जांच होगी जुनोंने गरीबों को लूटा है वो लूट का पैसा गरीबों को वापस मिलेगा ये जो प्रस्टाचारी है इनके पास जो लूट का पैसा है निकल रहा है जो बंगले गाड़िया जबत हो रही है ये जन्ता को कैसे लोटाया जाए इस पर मोदी तेजी से काम कर रहा है रास्ता खोज रहा है ये माताओ बेहनों की बचत्पन नजर गड़ाए हुए है लेकिन मोदी माताओ बेहनों को संपत्ति का हगदार बनाने में मैं आपका चौकिदार बनके खड़ा हूँ बीते दस वरसों में मोदी ने 4 करोड पक्के घर बनाए है इन में से 3 करोड चे अधिक पक्के घर माताओ बेहनों के नाम मिले है ये मेरी माताओ बेहनों की ताकत है मोदी ने बेहनों के जनदन बैंक खाते खुलवाए ताकि सरकारी लाप का सीधा पैसा गर की माता बेहन के खाते में जाए और अब मोदी की गारंटी है कि तीन करोड बेहनों को आंकड़ा याद रखिए तीन करोड बेहनों को लखपती दिदी बनाया जाएगा आज देश का युवा आत्मविश्वात से भरा हुआ है आशावान है सामर्थवान है कर्तुत्वान है और मुझे मेरे देश के युवाओं पर नाज है मैं दुनिया में जाता हूं न तो मैं मुझे लोग पूते बोदी जी इतने बड़े बड़े काम इतने बड़े बड़े सपने मैंने काए सपनों की ताकत मुझे मेरे देश के नवजवानों से मिलती है उनके सामर्थ से मिलती है आज देश में नए नए अवसर बन रहे हैं नए नए सेक्टर खुल रहे हैं युवाओं की हर आकांच्छा का ध्यान हमारी सरकार रख रही हैं युवाओं की सहायता के लिए मुद्रा लोन है कि स्कील इंडिया मिशन है स्टेंड़ इंडिया मिशन है हमारी नोंने नौकरियों में गेर जरूरी इंटेव खत्म कर दिये हमने स्थानिय भासाओं में परिक्षाओं का प्रावधान किया हमने सरकारी ब्यवत्ताओं को फेसलेस बना दिया साथियों दूसरी तरफ कॉंग्रेस है जिसने आजादी के बाद से ही भाई बती जावात को बढ़ाया युवाओं की छमता को बरबाद किया अभी इसका ताजा प्रमान मिला है आप जड़ा सुनिये और ल साथ आज अपने अखबारों में पर पढ़ाओंगा ताजा प्रमान मिला है हमारे पडोस में राजस्थान में वहाँ कॉंग्रेस की सरकार थी कॉंग्रेस के अपने लोगों ने कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के करीबी ने कल एक बड़ा चौकाने वाला खुलासा किया है और सारवजनी गुरूप से किया है और अभी तक कॉंग्रे के मुँपर ताले लगे हुए हैं वो कह रहे हैं कि पेपर लिख याने नव जवानों के भविश्य के साथ इतना बड़ा खिलवार वो कहते हैं कि राजस्थान में जो पेपर लिख हुआ वो पेपर लिख में गहलोत सरकार कॉंग्रेस के गहलोत की सरकार खूद शामिल थी और कोई और नहीं कह रहा है जो कॉंग्रेस के मुक्ध मंत्री के कारयले में काम करने वाले सज्जनते वो खेह रहे हैं आप बताईए मेरे नव जवानों इससे बड़ा पाप इससे बड़ा धोखा मेरे देश के युवाओं के साथ नहीं हो सकता है यानि राजस्तान में आप कॉंग्रेस का ही पेपर लीग हो गया है यही कॉंग्रेस की सच्चा ही है इसलिए देश के युवाओं को हमारे फॉर्स टाइम बॉटर्स को कॉंग्रेस से बहुत सतर्क रहना है बाई और बहनों भाजपा सरकार की पहचान ही अच्छी सडके आदुनिक रेल लाइन मेट्रो सुविदाएं कोवीड में वैक्चिन की व्यवस्ता अच्छी करोर लोगों को मुप्त राश्यान सतर साल से उपर के लोगों के लिए आउश्मान काड हम आगरा फते पूर्सिक्री सहीत इस पूरे ख्षेत्र को पूरी दुनिया के निवेशक और परियटकों के लिए आकर्शक बनाने में जूटे आप याद रखेगा यह जो आयोध्या में प्रभू राम मंदिर के दर्शन के लिए आ रहा है ना लाखों लोग आ रहे हैं काशी में जो कोरिडोर बनाएं लाखों लोग आ रहे हैं आप मान के चलिए वो निकलते हैं आयोध्या आने के लिए वे निकलते हैं काशी के लिए आने के लिए लेकिन वो जुरूर आगरा करके जाते हैं और इसलिए यहां का तुरिजम तो बढ़ने भी बढ़ने वाला है आपको तो एक आद में दो दो लड्डू है आप याद रखिएगा आपका वोट S.P.C. बगेल जी और राजकुमार चाहर जी को तो मिलेगा ही लेकिन जब आप वोट उनको देगे न तो उनको तो मिलेगा ही लेकिन यह वोट मोदी को भी मिलेगा तो आप मोदी को वोट देंगे पक्का देंगे और इसले साथ मैं को कुछ समाए अपने सेवक के लिए जुरुन निकालना कितनी ही गर्मी क्यों न हो, कितनी ही शादिया क्यों न हो, कितने ही नीजी काम क्यों न हो लेकिन जब मैं इतनी महनत करता हूँ, दिन रात महनत करता हूँ, तो मतदान के दिन मेरा आप से कुछ समय मागने का हक बनता है का नहीं बनता है मैं इतना तो मांग सकता हूँ कर नहीं मांग सकता हूँ मैं देश वादश्यों से इतना तो मांग सकता हूँ न का आप देश के लिए एक दो घंटे निकालिए गर्मी हो तो भी निकलिए मतदान किजिए मद्दान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे गर-गर जाएंगे गर-गर जाकर के कहना मोदी जी आये थे आप सबको रादे रादे कहा है पहुँचा देंगे राम राम मेरा मेरा राम राम पहुँचा देंगे बोलिये भारत माता की बारत माता की बारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद For more of such videos, do like, share and subscribe to ET Now Swadesh